हाय फ्रेंड, नमस्कार, कैसे हो? आज हम बनाएंगे आलू गोभी की स्वादिष्ट सब्जी। जैसे कि आप देख पा रहे हो, यही आलू गोभी की स्वादिष्ट सब्जी अपन बनाने वाले हैं और बहुत ही इजी तरीका है। देखते रहिए पूरी रेसिपी और मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा किस किस तरीके से आप अच्छी सब्जी बना सकते हो आलू गोभी की। आवश्यक सामग्री है हाफ के जी आलू, जिसे धो के अच्छे से काट लिया गया है। हाफ के जी गोभी, जिसे धो के अच्छे से काट लिया है। और तीन टमाटर लिए हैं जिसे भी बारीक काट लिया गया है। चार प्याज लिए हैं जिसे काट लिया गया है। और ये ऑयल लिया है, अदरक दरदरी कुटी हुई, मिर्ची को भी बारीक काट लिया है, लहसुन को दरदरा कूट लिया है। आवश्यक मसाले हैं हल्दी, जीरा, नमक स्वाद के अनुसार लेना है, मिर्ची पाउडर और धनिया और हींग। तो ये अपनी आवश्यक सामग्री है। तो इसको अच्छे से धो के हमने सभी चीज़ों को काट लिया है, आलू, गोभी, टमाटर, प्याज, मिर्ची। और अब अपन कढ़ाई गरम करेंगे। कढ़ाई जब अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद में इसमें अपना ऑयल डालेंगे। ऑयल को गर्म होने का वेट करेंगे। तो ऑयल गर्म हो जाए उसके बाद में अपने इसमें जीरा डाल देंगे। जीरे के बाद में अपने जो हींग ली थी वो डाल देंगे इसमें। थोड़ा हल्का चलाएंगे इसको। गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम रखें। इसके बाद में इसमें प्याज डाल देंगे। बहुत ही अच्छी रेसिपी बन के तैयार होने वाली है अपनी। तो आप देखते रहना पूरी रेसिपी मेरी। मैं बहुत ही सिंपल तरीका बताऊंगा जिससे जो आदमी नहीं भी जानता हो कोई सब्ज़ी बनाना, वो भी आसानी से बना सकता है। बहुत ही अच्छी रेसिपी। तो इसके बाद में अपना लहसुन बारीक दरदरा कुटा हुआ था वो डाल देंगे। इसको थोड़ा पकने देंगे मीडियम फ्लेम पे। इसके बाद में अदरक थी अपनी, वो इसके अंदर ऐड कर देंगे। मीडियम फ्लेम फ्लेम पे इसको पकाएंगे। तो अपनी बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनके तैयार होने वाली है। ये अपने हल्की पक चुके हैं। उसके बाद में अपनी बारीक कटी हुई जो हरी मिर्ची थी वो ऐड कर देंगे। गैस का फ्लेम थोड़ा सा बढ़ा देंगे।
धीमी फ्लेम पे जो जो सब्ज़ी बन के तैयार होती है वो बहुत ही स्वादिष्ट बनती है बजाय हाई फ्लेम के। तो गैस का फ्लेम मीडियम या लो ही रखें। इसके बाद में इसमें अपने मसाले थे, सूखे मसाले, हल्दी ऐड कर देंगे, नमक, धनिया ये बाद में डालेंगे, गरम मसाले। इसकी सबसे पहले अपन टमाटर डालेंगे इसमें। टमाटर को पहले अच्छे से पका लेंगे तो इससे सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बन जाती है। कई लोग लास्ट में डालते हैं टमाटर, लेकिन हम पहले डाल रहे हैं, इससे सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। आप जब देखोगे लास्ट में जब सब्ज़ी बन के तैयार होगी, बहुत ही स्वादिष्ट सब्ज़ी अपने बनने वाली है। देखते रहिए पूरी रेसिपी। तो इसको मीडियम फ्लेम पे अपने को थोड़ी देर चलाना है, दो से तीन मिनट। उसके बाद में अपने लाल मिर्ची है ये ऐड कर देंगे, धनिया पाउडर ऐड कर देंगे और नमक को अपन थोड़ी देर बाद में डालेंगे। जब अपना गोभी डालेंगे तब नमक डालेंगे। इसमें हल्का सा अपने मसाले के अंदर पानी डाल देंगे जिससे अच्छे से पक सके। फ्लेम को अपन तेज़ कर देंगे। तो टमाटर के अंदर अपने जो मसाले थे वो करीब करीब पक चुके हैं। अब इसके अंदर अपने आलू ऐड कर देंगे। इसके अंदर ये अपने आलू जो हाफ के जी आलू थे अच्छे से धो के काट लिए थे इनको, वो अपने वो ऐड कर देने हैं और तीन से चार मिनट के लिए इसको अकेले पकाना है। गोभी थोड़ी देर बाद में डालेंगे।
तो फ्रेंड्स, आपको मेरी रेसिपी आपको पसंद आ रही हो, मेरा चैनल आपको पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। मैं मेरे चैनल पे बहुत डिफरेंट डिफरेंट रेसिपी डालता रहता हूँ। उम्मीद करता हूँ आपको ज़रूर पसंद आ रही होगी। जो भी व्यूअर लगातार मेरे चैनल को देख रहे हैं उनको मेरी रेसिपी ज़रूर पसंद आ रही होगी। तो थोड़ी देर के लिए इसको ढक देंगे और फिर दोबारा से इस बीच में चेक करेंगे। तो थोड़ी देर के लिए अपन ने इन आलूओं को अकेले पका लिया है। अब इसके अंदर जो अपनी गोभी थी वो इसके अंदर ऐड कर देंगे। ये गोभी अपने ऐड कर दिए। अपन सूखी सब्जी बना रहे हैं, तरी वाली सब्जी नहीं बना रहे, तो इसमें पानी बहुत ही कम रखेंगे, ज़्यादा पानी नहीं रखेंगे। इतना ही पानी इसमें डालेंगे ताकि सब्जी अपने पक सके। ज़्यादा पानी डालेंगे तो वो ग्रेवी वाली सब्जी बनती है। तो आज सूखी सब्जी बना रहे हैं, इसमें पानी नमक, अब इस टाइम नमक डालेंगे इसमें। तो जब गोभी ऐड कर दें उसके बाद में नमक डालें तो ये बहुत ही अच्छी सब्जी बन के तैयार होने वाली है, आपको ज़रूर पसंद आएगी। इस तरीके से आप भी बन, अपने घर पे बना सकते हैं। जिसको नहीं आता हो बनाना वो भी अपने घर पे आसानी से बना सकता है। ये नॉन स्टिक पैन लिए है, इसमें सब्जी नीचे लगने का कम डर रहता है। बाकी आप फुल फ्लेम पे चलाओगे और इसके सब्जी को लगातार नहीं रोड़ोगे तो सब्जी लग सकती है। तो अगर नॉन स्टिक पैन नहीं यूज़ कर रहे हो आप तो इसको बीच में बार बार चेक करते रहना ज़रूरी है। तो थोड़ी देर के लिए इसको अपन ढक देते हैं। ये ढक दिया अपन ने और दोबारा से चेक करते हैं। ये पानी अपने ऐड कर रहे हैं, जैसे एक कटोरी अपने पानी यूज़ किया है तो इसमें ये सब्ज़ी पक के तैयार हो जाएगी अपनी। ज़्यादा पानी नहीं डालें, बस अपने को सूखी सब्ज़ी बनानी है, इसकी ग्रेवी नहीं बनानी। तो थोड़ी सी इसमें पानी डालें और इसको ढक दें। तो अपनी सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार होने वाली है। गरम मसाला सबसे लास्ट में डालेंगे।
अपने इसको ढक देते हैं और बीच बीच में इसको चेक करते रहेंगे ताकि ये सब्ज़ी अच्छे से मिला दें इसको। और बीच बीच में मिला, इसको मिलाने से ये नीचे लगेगी नहीं और अच्छे से पक सक, सकेगी इससे। इसको चेक कर लेंगे अपन। ये चेक कर रहे हैं, ये करीब करीब पकने में आ चुकी है। जब आलू अपने दबाने से फूट जाए तो सब्ज़ी अपनी करीब करीब पक चुकी होती है। दोबारा से ढक देंगे इसको। तो बहुत ही सिंपल तरीका है आलू गोभी की सब्ज़ी बनाने का। जिस भी व्यूअर को, जिस भी व्यक्ति को अगर ये सब्ज़ी नहीं बनानी आती हो तो अपने चैनल पर देख सकते हो आप। बहुत ही सिंपल तरीका है। ये देखिए, अपने आलू को फोड़ के देख रहे हैं, आलू अपना फूट चुका है। तो मतलब अपनी सब्ज़ी, ये देखिए, ये देखिए फूट चुका है। तो मतलब अपनी सब्ज़ी अपनी करीब करीब तैयार हो चुकी है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको मेरी रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। तो अगर मेरा चैनल आपको पसंद आ रहा हो, मेरी रेसिपी आपको पसंद आ रही हो तो प्लीज़ रिक्वेस्ट आपसे, ये देखिए दोस्तों कितनी मस्त सब्जी बनके तैयार हुई है। तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और नए व्यूअर हैं उनसे एक रिक्वेस्ट है कि वो नए व्यूअर जो एक चैनल को देखते हैं, वीडियो को देखते हैं और सब्सक्राइब और लाइक नहीं करते, तो रिक्वेस्ट है सभी से कि जब भी वीडियो को देखें चैनल को लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब करें। तो देखिए आप देख पा रहे हैं जैसे बहुत ही अच्छी रेसिपी अपने बन के तैयार हुई है। आलू गोभी की जो सब्जी है बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार हुई है और उम्मीद करता हूँ आपको ज़रूर पसंद आई होगी। Thank you दोस्तों, बाय बाय दोस्तों।